जी बेटा विडियो के अब तीसरे पार्ट में हम लफ्जित करेंगे ये भी 20 हैं एक एक लाइन छोड़के काम करना है ठीक है कॉलन बनाना है अचा मैं लफ्जित पढ़ती जा रहे हैं ये भी लफ्जित एं पिटा तो ऐसको यार्ट करना है और समझना कि क्या वर्ड लख आएँ पहला लफ्ज है year द्रिगो मतलब लंबा बिंदरो मतलब छोटे कट वाला ये मतलल लंबे कट वाला ये छोटे कट वाला चोटा है सेगा बिंदरो ठीकर नंबर टू है रोशनी उसका अपोजट क्या है उन्धाइ लफ दित ऊपोजिट को बोलता है मतलब उलट को जो लफ्स दिया गाए इसको उल्टा बताना है रोशनी उन्धाइ मतलब अंधेरा ठीकर नंबर तरी है सच्छ सच मतलब सच, कूड, कूड मतलब जूट, सच का कूड, कूड मतलब जूट, नमबर फोर है, डुख, डुख मतलब दुख, सुख, सुख मतलब सुख, मतलब आरा, नमबर फाइफ है बीमार तंदुरुस्त बीमार उसका क्या होगा तंदुरुस्त नमबर सिफ डाहो डाहो मतलब अकल्मन डाहो मतलब अकल्मन बेवकूफ उपोसिट इसका क्या है बेवकूफ नमबर सेवन सवाल जवाब सही है सवाल जवाब नमबर एट पाणी, पाणी मतलब पाणी बाए, बाए मतलब आग, पाणी बाए, पाणी आग नमबर नाइन है जिये, जिये मतलब जिये मतलब जीना, मरे मतलब मरे, जिये मरे ठीक है नमबर टैन है जिंदगी मौत जिंदगी मौत ठीक है यह 10 है इसके बाद आ जाओ नमबर 11 के ठीक है नमबर 11 नंधो नंधो मतलब छोटा वड़ो मतलब बड़ा ठीक है नमबर 12 है थदो नुक्तेओं का ख्याल रखिएगा बेटा नुक्तेवाजे है थदो और थदो का मतलब ठंडा कोसो मतलब गरम थदो गरम नमबर 13 है सफाई और इसका होगा गदलाई सही है गदलाई मतलब गंदगी नमबर 14 खादिम मतलब नौका मगदू मतलब जिसका वनौका नमबर 15 सुहणो सुहणो मतलब फूपसूरत कोजो कोजो मतलब बदसूरत नमबर 16 सुथो सुथो मतलब अच्छा खरा मतलब खरा नमबर 17 अच्छा मतलब आना वन्या जाना नमब 18 आखिर आखिर अफिर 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 ये वह जम्ह मुझा कमरा लफजित का काम खतम होता है इन्शाला ताला अगली वीडियो में नए काम के साथ आज़र होंगे तब तक के लिए अलाव